Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने TalkBack में जो single tap typing, double tap typing और साथ में जो है लेटर्स जो है सिर्फ सिंगल टच में काम करेंगे, बाकी के अदर्स जो कीज़ है वो double tap में काम करेगी। ये सारी चीज़ें हमने क्लियर की है, है ना। वो जो टाइपिंग वाला ऑप्शन है उसको डिटेल में एक्सप्लेन किया है। बहुत सारे लोग कन्फ्यूज है और मतलब उससे लेकर बहुत सारे हमारे पास सवाल भी आते हैं। आप लोगों ने देखा होगा क्यू एन ए वाली वीडियो में भी बहुत सारे बार जो है सवाल आ जाता है कि कीबोर्ड को double tap कैसे करें, कीबोर्ड को सिंगल टैप टैप कैसे करें, है ना। और बहुत सारे लोग हमें ये सवाल पूछते हैं कि हमारा जो कीबोर्ड का double tap वाला ऑप्शन हमने वो तो चेक कर लिया है, लेकिन हमारे सिर्फ जो है लैंग्वेज की और वो सब जो कीज़ है वही double tap में काम कर रही है, बाकी लेटर्स जो है वो सिंगल टैप में ही काम कर रहे हैं। तो किस तरह से उस पूरे ऑप्शन को एक्सेस करना है डीप में हमने एक्सप्लेन किया हुआ है। तो जो लोग जानते हैं वे लोग वीडियो को स्किप कर सकते हैं, जो लोग नहीं जानते वीडियो में एंड तक बने रहे। Telegram WhatsApp group about page में आप लोग जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप में अलग से ग्रुप बनाए गए हैं, तो वो भी वहाँ पर जाके जुड़ सकते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त Jitu Raj. वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। दोस्तों अक्सर आपने हमारे क्यू एन ए वाली वीडियो में ये देखा था कि मतलब आ, single tap double tap keyboard को कैसे करें और फिर double tap keyboard काम नहीं कर रहा है, मतलब कुछ कीज़ ही double tap काम कर रही है और कुछ कीज़ जो है double tap में काम नहीं कर रही है, है ना। कुछ कीज़ जो है सिंगल टैप में ही काम कर रही है। तो यहाँ पर जो सारा कन्फ्यूजन है वही हम सॉल्व करेंगे। तो हम लोग TalkBack सेटिंग में चलेंगे यहाँ पर अपने फ़ोन की और TalkBack सेटिंग में जाकर देखेंगे हमें क्या चेंजेस करने हैं।
TalkBack menu. Copy la- Describe image. Text to TalkBack settings.
TalkBack setting खोलेंगे।
TalkBack settings. Navigate up button.
TalkBack setting में आने के बाद हम लोग एडवांस ऑप्शन में जाएंगे,
Customize menus. Tutorial and help. Braille display. Advanced open TalkBack. Advanced settings.
Advance setting में चलेंगे।
Advanced controls. Heading.
अब यहाँ पर कीबोर्ड एंड टाइपिंग प्रेफरेंसेस में चलेंगे हम लोग,
Custom single t- element disc. Reduce wind. Typing and keyboard. Heading.
Typing in keyboard में,
Typing preference. Hold finger to select letter key, then lift. Double tap for other keys.
ठीक है। यहाँ पर आ, कुछ ऑप्शन है उसको हम डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, है ना।
यही जो सारे कुछ ऑप्शन है इनमें ही जो है बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होता है। तो सारे जो ऑप्शन है हम यहाँ पर क्लियर करेंगे। इस ऑप्शन को ओपन कर लेंगे TalkBack सेटिंग में।
Typing preference on top. Start record. Ticked. Hold finger. Hold finger. To, typing preference.
अब ये ये जो ऑप्शन है सभी के पास होगा, है ना। तो हम जो सबसे फर्स्ट ऑप्शन है पहले उसको देखेंगे,
Hold finger to select any key, then double tap.
hold finger to select any key then double tap. अब इससे होगा ये कि आपका जो कीबोर्ड है वो पूरा double tap हो जाएगा, यानी कि ए बी सी डी जो भी आपके लेटर्स है, उसके बाद जो अदर कीज है जैसे नेक्स्ट लैंग्वेज हो गया, वॉइस इनपुट हो गया, मोर फीचर हो गया, है ना, या फिर जो आपके एक्स्ट्रा कीज है वो जो कीज है वो भी double tap हो जाएगी और आपका जो लेटर वगैरह है वो भी double tap हो जाएंगे, है ना। मतलब कि कुल मिला के पूरा का पूरा जो कीबोर्ड है वही जो है double tap हो जाएगा। उसके बाद जो सेकेंड ऑप्शन है वो देखते हैं,
Ticked. Hold finger to select letter key, then lift. Double tap for other keys.
hold finger to select letter key then lift. यहाँ पे स्पष्ट लिखा हुआ है कि सिर्फ और सिर्फ लेटर की पे ये चीज काम करेगी, अदर कीज इस double tap, है ना। मतलब यहाँ पर क्या होगा कि ए बी सी डी वाला जो कीबोर्ड है वो सिर्फ जो मतलब ए से लेके जेड तक जो आपके लेटर्स है वो single tap हो जाएंगे, लेकिन next language, voice input, more feature जो कीबोर्ड में एक्स्ट्रा की कीज है वो जो कीज है वो double tap आपको करनी पड़ेगी, है ना। तो ये चीज आपको यहाँ पर समझनी है। उसके बाद जो तीसरा ऑप्शन है उसको देखेंगे,
Hold finger to select any key, then lift.
hold finger to select any key then lift. ये तीसरा ऑप्शन है, यानी कि कोई भी की हो उसको आपको सिर्फ एक बार टच करना और फिंगर आपकी उठा लेना है तो वो टाइप हो जाएगा, यानी कि single tap में हो जाएगा, है ना, सिंगल टच में ये काम करेगा। अब यहाँ पर आपको रखना क्या है टाइपिंग वाले में, वो हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे। जो सेकंड ऑप्शन है देखिए,
Ticked. Hold finger to select letter key, then lift. Double tap for other keys.
Second वाला जो ऑप्शन है ना यही आपको सिलेक्ट रखना है, hold finger to select letter keys then lift और double tap to other keys. ये जो सेकेंड ऑप्शन है इसको आपको यहाँ पर सेट रखना है। वो इसलिए क्योंकि इससे होगा ये कि आपकी जो अदर कीज है, अदर कीज जो है वो double tap ही रहेगी, ताकि आपको
Three minutes. Stop recording. Hold finger. Stop recording. Button. Window start recording.
आपको जो है इसमें कंफ्यूजन ना हो, है ना। मतलब जो अदर कीज है जैसे वॉइस इनपुट, कभी कभी जो है हम वॉइस इनपुट पे क्लिक करने जाते हैं लेकिन जीरो क्लिक हो जाता है, तो हमारा जो है वॉइस इनपुट ही क्लिक हो बराबर से, है ना। कभी हम जीरो क्लिक करने जाते हैं तो वॉइस इनपुट क्लिक हो जाता है, तो single tap में अगर होगा तो एक्टिवेट हो जाता है। तो बहुत सारे कन्फ्यूजन है। इसके लिए जो सेकेंड वाला ऑप्शन है यहाँ पर ये आपको जो है सेट रखना है। और बहुत सारे लोग जो है क्यू एन ए के वीडियो में जो है क्वेश्चन पूछते हैं कि double tap कैसे करना है। तो double tap करने के लिए यहाँ पर एडवांस में आकर जो पहला वाला ऑप्शन हमने बताया है पहला वाला जो ऑप्शन हमने बताया है वो आपको चेकआउट करना है, पहला वाला जो ऑप्शन है उसको सेट करना है ताकि सारी की सारी कीज़ है आपकी, आपके कीबोर्ड में जितनी भी कीज़ है वो double tap हो जाएगी। और जो सेकंड वाला ऑप्शन है वो हमारे एडवांस यूज़र के लिए, मतलब जो नियरली एडवांस यूज़र है, है ना, तो वो लोग यहाँ पर जो सेकंड वाला ऑप्शन है वो चेक कर सकते हैं, यानी कि नेक्स्ट लैंग्वेज की, वॉइस इनपुट की सब double tap हो जाएगी, सिर्फ लेटर कीज़ है वो single tap रहेगी। लेकिन जो एकदम हमारे फुल्ली एडवांस यूज़र है वो पूरा सिंगल कीबोर्ड चलाना चाहते हैं, यानी कि नेक्स्ट लैंग्वेज भी सिंगल टच में, वॉइस इनपुट भी सिंगल टच में, है ना, मोर फीचर भी सिंगल टच में, उसके अंदर वाले जो फीचर्स है जैसे कि क्लिक बोर्ड, उसके बाद शेयर बोर्ड, ये सब जो ऑप्शंस है वो भी अगर single tap में अगर आप चलाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको थर्ड वाला जो ऑप्शन है वो सिलेक्ट कर लेना है। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ पर जो टाइपिंग से लेकर जो सारे कन्फ्यूजन्स थे वो ऑलमोस्ट सारे क्लियर हो गए होंगे इस वीडियो को देखकर। इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करें ताकि सब लोगों की जो समस्या है सॉल्व हो जाए। टाइपिंग से लेकर double tap, single tap typing का जो क्वेश्चंस आते हैं वो आगे ना आए। तो इस वीडियो को जरूर आप सभी के साथ शेयर करेंगे। चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना। मैं मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।